हेलो बच्चों, कैसे हो सभी? एक बार फिर स्वागत है आपका जीआईएस की मैथ ऑनलाइन क्लासेस। तो अपनी कल जो थे अपन ने 1.2 के जितने भी उदाहरण थे वो सब हमने सॉल्व कर लिए थे, है ना। बिल्कुल आसान सी एक्सरसाइज थी जिसमें हमें केवल एचसीएफ और एलसीएम निकालना था, किससे? वही अपने अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा। ठीक है, तो आज हम स्टार्ट करेंगे अपनी 1.2 के प्रश्न। तो जो पहला प्रश्न है वो है निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंड के गुणनखंड के रूप में व्यक्त कीजिए। तो केवल अभाज्य गुणनखंड के रूप में व्यक्त करना है, यानी कि सीधे सीधे से गुणनखंड करना है। ठीक है, तो जिसमें पहला जो है वो अपना है 140, दूसरा जो है वो है अपना 156, तीसरा जो अपना है वो है 3825। ठीक है, और भी हैं इनमें दो और हैं, वो पहले बाद में करेंगे, पहले इन दो को कर, तीनों को कर लेते हैं। ठीक है, अभाज्य गुणनखंड करना है तो अभाज्य संख्या तो आपको पता ही है क्या होता है, है ना। ऐसी संख्या जिसमें एक और खुद के अलावा किसी और संख्या का भाग नहीं जाता, क्या कहलाती है? अभाज्य संख्याएं कहलाती हैं। और अभाज्य गुणनखंड तो जो भी संख्या दी गई है उसमें ऐसी संख्याओं का भाग देना है जो अभाज्य संख्या है। ठीक है, तो सबसे पहले हम 140 का करते हैं। किसका करते हैं? 140 का। तो मैं इसे इधर लिख लेता हूँ थोड़ा सा, 140। तो वही गुणनखंड विधि द्वारा ही करेंगे। सबसे पहले सबसे छोटी अभाज्य संख्या का भाग देंगे, यानी कि दो का देंगे, कितनी बार जाएगा? 70। फिर दो का देंगे, कितनी बार जाएगा? 35। तो अब दो से भाग नहीं जाएगा, तीन से भी भाग नहीं जाएगा, पाँच से देंगे, पाँच साते पैंतीस, और फिर सात से देंगे एक बार। तो 140 के गुणनखंड, अभाज्य गुणनखंड क्या होंगे? दो गुना दो गुना पाँच गुना सात, या फिर ऐसे भी लिख सकते हैं दो की घात दो। कैसे लिख सकते हैं? दो की घात दो गुना पाँच गुना में सात। कैसे ही लिख लो, एक ही बात है। ठीक है, हम ये ऊपर जैसे हैं इसकी तरह ही लिखेंगे। ये हो चुका है पहला, बिल्कुल आसान सा है। दूसरा है 156, यहां लिख देता हूं मैं एक सौ छप्पन। सबसे पहले दो से भाग देते हैं, ठीक है। तो दो से आप भाग देंगे तो अपने पास जाएगा सात दून चौदह और आठ, ठीक है। फिर दो से चला जाएगा, दो से जाएगा कितनी बार, तीन और नौ। अब इसमें दो से नहीं जाएगा, किससे जाएगा, तीन से चला जाएगा, तीन एकम तीन और तीन तिया नौ। अब इसमें किससे जाएगा, तेरह से जाएगा एक बार। तो ये देखो सारी की सारी जो संख्याएं कैसी हैं, अभाज्य संख्याएं, और हमें अभाज्य गुणनखंड करना है और अभाज्य संख्या इधर आनी चाहिए। तो एक सौ छप्पन का ये यहाँ खत्म हो गया है पहला, दूसरा है एक सौ छप्पन। इसका भी दो की घात दो लिख सकते हो या दो गुना दो गुना तीन गुना में तेरह लिख सकते हो। तीसरा है अड़तीस सौ बावन, इसको भी मैं इधर लिखता हूँ ताकि अपने पास जगह बन जाए। अड़तीस सौ बावन, दो से भाग देते हैं सबसे पहले, ठीक है। तो दो से जैसे भाग देंगे हम तो देख के देखते हैं कितनी बार जाएगा, एक नौ दो और छः, उन्नीस सौ छब्बीस बार। फिर दो से भाग दे के देखते हैं, नौ दूनी अट्ठारह चा एक छः और तीन, ठीक है, नौ सौ तिरसठ। अब इसमें दो से भाग नहीं जाएगा, तीन से चला जाएगा, तीन तिया नौ, तीन दूनी छः और एक, फिर भी तीन से चला जाएगा, तीन एकम तीन और तीन सत्ते इक्कीस, ये जाएगा एक सौ मतलब दो एक सौ सात बार, है ना, क्योंकि बीच में भाग टूटेगा, ठीक है। एक सौ सात गुना तीन करके देख लेना, इतना ही आएगा। देखो सात तिया इक्कीस का एक हासिल लगी दो, दो और तीन एकम तीन, तीन सौ इक्कीस। अब एक सौ सात में किसका भाग जाएगा, एक सौ सात में भाग दे के देखो किसी संख्या से भाग जाता है या नहीं जाता। तो पाँच तीन से नहीं जा रहा, ठीक है, पाँच से भी नहीं जाएगा, सात से भी नहीं जाएगा। तो एक सौ सात जो है वो अभाज्य संख्या है। कैसी संख्या है? अभाज्य संख्या, किसी भी और संख्या से इसमें भाग नहीं जाता, ठीक है। तो एक सौ सात से ही भाग दे देते हैं, तो अड़तीस सौ बावन के गुणनखंड हो जाएंगे दो गुना दो गुना तीन गुना तीन गुना में एक सौ सात।
ठीक, तीसरा सवाल हो गया ये पहले का। अब हम करेंगे इसी का पहले का ही चौथा सवाल है पाँच हजार पाँच, इधर कर लेते हैं पाँच हजार पाँच। तो देखो आगे पीछे पाँच है तो किससे भाग जा सकता है, दो से तो जा नहीं सकता, ठीक है। तीन से दे के देखेंगे तो यहाँ दो बचेगा, दो बचेगा तो हो जाएगा बीस, हो जाएगा अट्ठारह, फिर बचेगा दो, बीस, फिर ये हो जाएगा पच्चीस, तो तीन से भी नहीं जाएगा। पाँच से देते हैं सीधा, किससे देते हैं, पाँच से। पाँच से भाग देंगे तो यहाँ तो आएगा एक, जीरो जीरो और एक। अब यहाँ कितना आ चुका है अपना, यहाँ आ चुका है एक हजार एक। पाँच हजार पाँच में पाँच से भाग दिया तो आया एक हजार एक। तो एक हजार एक में भाग दे के देखते हैं किससे भाग जाएगा। देखो इसमें तो पाँच से चला गया, अब एक हजार एक, तो एक हजार जो एक है उसमें भाग जाना चाहिए किससे, पाँच से तो जाएगा नहीं क्योंकि पीछे एक है। देखो सात से दे के देखते हैं, सात एकम सात, बचा तीन उतार लिया जीरो, सात चौके अट्ठाईस, बचा दो उतार लिया एक और सात तिया इक्कीस, पूरा पूरा भाग चला गया। कितनी बार, एक सौ तैतालीस। तो सात का भाग इसमें दिया तो बचेगा कितना, एक सौ तैतालीस। अब एक सौ तैतालीस में सात से तो भाग जाएगा नहीं, सात के बाद अभाज्य संख्या कौन सी आती है, ग्यारह, ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह तैतीस, ग्यारह का चला जाएगा। कितनी बार, ग्यारह एक कम ग्यारह, बचा तीन और ग्यारह तैतीस, तेरह और तेरह में भाग चला जाएगा तेरह का। तो ये हो गए इसके अभाज्य गुणनखंड। किसके, पाँच हजार पाँच के। कितना हुआ, पाँच गुना सात गुना ग्यारह गुना में तेरह। ये हो गया अपने पास चौथा। अब अंतिम है पांचवा, चौहत्तर सौ उनतीस। उनतीस पीछे नौ है तो दो से भाग नहीं जाएगा, तीन से दे के देख लेते हैं इधर जाएगा या नहीं जाएगा। तीन दूनी छः, एक चौदह, तीन चार तिया बारह, बचा दो, उतार लिया दो, सात तिया इक्कीस, एक और नौ, नहीं जा रहा तीन का भी भाग है ना। तो किसका, पाँच का भी इसमें भाग नहीं जाएगा क्योंकि पीछे क्या है, नौ है। सात से दे के देखते हैं, गलती तो नहीं हुई कोई, एक बार फिर से देखते हैं। तीन दूनी छः बचा एक उतार लिया चार, तीन तिया नौ, तीन चौके बारह बचा दो, फिर सात तिया इक्कीस, एक और नौ नहीं जा रहा है ना। सात से ही दे के देखते हैं, पाँच से भी नहीं जाएगा, सात से चेक करते हैं एक बार। सात एकम सात, उतार लिया चार, जीरो दो, इसमें भी सत छिंग बयालीस, फिर बचा नौ, नौ में भाग पूरा पूरा नहीं जा रहा, इसमें भी भाग पूरा पूरा नहीं जा रहा। तो चौहत्तर सौ उनतीस में किसका भाग जाएगा? नौ तो अभाज्य संख्या है नहीं, ग्यारह का दे के देखते हैं। ग्यारह छीकी छियासठ, बचा आठ, उतार लिया दो, ग्यारह सात सतहत्तर, तो ग्यारह का भी नहीं जाएगा क्योंकि तीन और दो पाँच और नौ, ग्यारह पंजे पचपन ही हो रहे हैं। तेरह का देखा देखते हैं, तेरह दून छब्बीस, तेरह ती उनतालीस, तेरह चौके बावन और तेरह पंजे पैंसठ, तो यहाँ बच रहा है पाँच और चार नौ, उतार लिया दो का, तेरह पंजे पैंसठ, तेरह छिंग छियासठ, तेरह सात एक और नौ नहीं जा रहा, ये हो जाएगा कितना, सात या इक्कीस, एक हासिल लगी दो, सात एकम सात और दो नौ, इक्यानवे, बचेगा उन्नीस, उन्नीस में भी तेरह का भाग नहीं जा रहा, तो चौहत्तर सौ उनतीस में भाग किसका जाएगा पूरा पूरा? तो सत्रह का देख के देखते हैं भाई, तेरह तक तो देख देख लिया, उसके बाद चौदह अभाज्य संख्या नहीं है, पंद्रह अभाज्य संख्या नहीं है, सोलह अभाज्य संख्या नहीं है, कौन सी है? सत्रह है। ठीक है, तो चार बार जाएगा, सात चौके सात चौके अट्ठाईस, से लगी दो, चार एकम चार और दो छः, बचेगा चार और दो छः, उतार लिया दो, अब जाएगा तीन बार, सात तिया इक्कीस, हासिल लगी दो, तीन एकम तीन और दो पाँच, कितना बचेगा? ग्यारह, और यहाँ हो जाएगा उन्नीस। तो कितनी बार जाएगा? सत्रह गुना कितना करें, छः करके देखते हैं, सात ने पीछे आना चाहिए, सात इक्कीस, सत्तर अट्ठाईस, सात पंजे पैंतीस, सच्चिंग बयालीस, सात सात उनचास का नौ का हासिल लगी चार, सात एकम सात और चार ग्यारह, सत्रह से पूरा पूरा भाग गया है। कितने से? सत्रह से। और कितनी बार गया है ये?
चार हजार मतलब चार तीन सात बार। कौन सी संख्या है? सत्रह संख्या है और भाग गया है चार तीन सात में। अब इसमें देख के देखते हैं किसका भाग जाएगा। एक बार तो सत्रह से ही चेक करते हैं जाता है या नहीं जाता। सत्रह कम सत्रह, सत्रह दूनी चौंतीस, बचेगा छः और तीन नौ और सात, तो इसमें पूरा पूरा भाग नहीं जाएगा, सात, सात पूरा नहीं जाएगा ना। तो अब हम किसके दे के देखें, सत्रह के बाद आता है उन्नीस, तो उन्नीस दूनी अड़तीस, कितना बचेगा? दो और तीन पाँच और सात, उन्नीस ती सत्तावन। उन्नीस का चला गया, किसका चला गया? उन्नीस का। कितनी बार? तेईस बार। कितनी बार गया? तेईस बार। अब तेईस में किसका जाएगा? तेईस का ही जाएगा और किसी का नहीं जाएगा। ठीक है, तो थोड़ी सी मेहनत जरूर लगी है लेकिन हो गया। किससे गया सबसे पहले? सत्रह, उन्नीस और तेईस। तो ये हो गया अपना चौहत्तर सौ उनतीस के अभाज्य गुणनखंड, सत्रह गुना उन्नीस गुना में तेईस, पांचवे का हल। ठीक है, एक बार फिर से चेक करते हैं। पहला है एक सौ चालीस, दूसरा एक सौ छप्पन, तीसरा है अड़तीस सौ पच्चीस, अड़तीस सौ पच्चीस। ये देखो यहाँ बावन लिख रखा है ना, ये सवाल थोड़ा मैंने उल्टा लिख दिया, यहाँ आएगा अड़तीस सौ पच्चीस। इसको दोबारा कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अड़तीस सौ पच्चीस, बावन नहीं है, वो कितना है? अड़तीस सौ पच्चीस है। तो इसको भी यहाँ से दोबारा कर लेते हैं। तो दो का भाग तो जाएगा नहीं, पीछे क्या है? पाँच है, तो तीन से देख के देखते हैं। तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, फिर यहाँ बच जाएगा दो, तीन साते, तीन से भी नहीं जाएगा, पाँच से ही देते हैं सीधा। पचास पच्चीस पाँच सत्ते पैंतीस, बचेगा तीन, तो ये हो जाएगा तीस। कितना हो जाएगा? पाँच छः की तीस, बचेगा दो, तो पचाम पच्चीस। कितना आया?
छिहत्तर सौ पाँच। अब फिर पाँच से चला जाएगा, पाँच एकम पाँच, बचेगा दो, पचम पच्चीस, बचेगा एक और पचम पच्चीस। फिर चल जाएगा पाँच से, पाँच तिया पंद्रह और पाँच एकम पाँच। अब इकतीस में किससे जाएगा? इकतीस से ही जाएगा। तो इसके होंगे गुणनखंड पाँच गुना पाँच गुना पाँच गुना में इकतीस। ठीक है, एक बार फिर से सवाल चेक कर लेते हैं सारे। चौहत्तर सौ उनतीस था, चौहत्तर सौ उनतीस पाँच हज़ार पाँच। तो ये हो गया है अपना पहला सवाल कंप्लीट एक पॉइंट दो का। ठीक है, तीसरा सवाल जो था वो था अपना अड़तीस सौ पच्चीस। हमने पहले किया था इसे अड़तीस सौ बावन में से, ठीक है ना। तो याद रखना ये जो तीसरा सवाल है अड़तीस सौ पच्चीस है, बावन नहीं है। एक बार फिर से एक बार चलो इसको करा देता हूँ। देखो अड़तीस सौ पच्चीस, पाँच का भाग दिया, पचम पच्चीस, पाँच छः की तीस, पाँच सात पैंतीस, छत्तीस सैंतीस अड़तीस, कितना बचा तीन, उतार लिया दो, पाँच छः की तीस, बचा दो, उतार लिया पाँच, तो पचम पच्चीस। ठीक है, कितना आया सात सौ छप्पन। फिर भाग जाएगा पाँच से, पाँच एकम पाँच बचा दो, पचम पच्चीस और बचा एक, पाँच तिया पंद्रह। इसमें तीन से भी भाग जा सकता था क्या शुरू में ही? एक बार फिर से चेक कर लेते हैं कहीं कोई गड़बड़ नहीं हो जाए, क्योंकि क्या होता है अभाज्य संख्या सबसे छोटी अभाज्य संख्या से भाग देना होता है। तो सबसे पहले देखो दो से तो सीधा सीधा नहीं जा रहा, तो हम दो के बाद क्या तीन ही चेक करते हैं। तो तीन एकम तीन, उतार लिया आठ, तीन दूनी छः, बचेगा दो, उतार लिया दो, तो ये हो जाएगा तीन साते इक्कीस, बचेगा एक और आ गया पंद्रह, तो तीन पंजे पंद्रह, तीन का ही चला गया इसमें तो पूरा पूरा भाग है ना। तो पाँच से पहले हम किसका देंगे, तीन का देंगे। दे के देख लिया करो ना कि सबसे छोटी संख्या से भाग जा रहा है या नहीं जा रहा। तो ये आ गया बारह सौ पिचहत्तर, बारह सौ पिचहत्तर में दे के देखो अब तीन से भाग जा रहा है क्या, बारह सौ पिचहत्तर में तीन से भाग, ये हो जाएगा चार तिया बारह, आ गया सात, तीन दूनी छः, एक और पाँच, तो ये हो जाएगा पाँच तिया पंद्रह। फिर तीन से चला गया कितनी बार, चार सौ पच्चीस बार। फिर तीन से देके देखते हैं, तीन एकम तीन, अब तीन से नहीं जा रहा, अब जाएगा पाँच से, तो ये हो जाएगा आठ पंजे चालीस और पाँच, फिर चला जाएगा पाँच से, पाँच एकम पाँच और पाँच सत्ते पैंतीस, और फिर आएगा सत्रह से। तो इसके गुणनखंड हुए हैं तीन गुना तीन गुना पाँच गुना पाँच गुना सत्रह। ठीक है, देखो थोड़ा भाग देने में ही मिस्टेक हो सकती है, तो जितनी कैलकुलेशन आसानी से करोगे हर एक संख्या से भाग दे के देखना है ना। सबसे छोटी संख्या दो से चेक करो, फिर तीन से चेक करो, फिर पाँच से चेक करो, फिर सात, फिर ग्यारह, फिर तेरह, फिर सत्रह, है ना, फिर तेईस, उन्नीस, तेईस। तो जितनी भी अभाज्य संख्याएं सबसे चेक करना है। जैसे ये जो संख्या थी इसमें पहले किसी संख्या से नहीं गया, सबसे पहले गया सत्रह से, फिर उन्नीस से और फिर गया तेईस से। तो ये हो चुका है अपना पहला सवाल कंप्लीट, जिसमें हमने क्या करना था, अभाज्य गुणनखंड करने थे। क्या करने थे? अभाज्य गुणनखंड। अब हम करेंगे दूसरा सवाल, जिसमें करना है हमें एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात कीजिए तथा इसकी जांच कीजिए कि दो संख्याओं का गुणनफल एचसीएफ गुना एलसीएम होता है। बिल्कुल ऐसे ही गुणनखंड करेंगे, फिर एलसीएम और एचसीएफ फाइंड करेंगे। हमने कल बता दिया था कैसे फाइंड करते हैं। उसके बाद हमें उन्हें वेरीफाई भी करके बताना है। जो अपने सूत्र लिखाया था ना कि दो संख्याओं का गुणनफल एचसीएफ गुना एलसीएम के बराबर होता है, ऐसे ही करके हमें क्या करना है, उन्हें जांच करनी है उनकी। तो ये मैं मिटा देता हूं, ठीक है, ये आप लिख लेना सब। दूसरा सवाल है एचसीएफ ये है पहला दूसरे का 26 और इक्यानवे, दूसरे का पहला है 26 और इक्यानवे। तो हमें क्या करना है, एक तो एलसीएम और एचसीएफ फाइंड करने हैं। क्या एलसीएम और एचसीएफ। और फिर हमें यह बताना है कि सिद्ध करना है कि इन दोनों का गुणनखंड एचसीएम गुना एलसीएफ के बराबर होता है, ये भी हमें बताना है इसमें, ठीक है। तो देखो बिल्कुल आसान है, 26 और इक्यानवे के सबसे पहले हम गुणनखंड करते हैं। 26 के गुणनखंड करो, 2 से भाग दो, 13 1, ठीक है। इक्यानवे में भाग दो, 2 से तो जाएगा नहीं, जाएगा क्या? नहीं जाएगा। तीन तिया नौ, तीन से भी नहीं जाएगा, पाँच से भी नहीं जाएगा, तो सात से चला जाएगा क्या? सात से कम सात, सात एकम सात बचा दो उतार लिया एक, सात तिया इक्कीस, सात से चला जाएगा, ठीक है। कितनी बार जाएगा? तेरह सात इक्यानवे, तो ये हो गया एक बार। तो दोनों के गुणनखंड आ गए, है ना। 26 के गुणनखंड क्या आए? दो गुना तेरह, और इक्यानवे के क्या आए? सात गुना में तेरह। तो एच सी एफ तो सीधा सीधा दिख गया, कितना आ रहा है? तेरह, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह इक्यावन, तेरह चौक बावन, तेरह पंच पैंसठ, तेरह सात इक्यानवे, दोनों में भाग चला गया। एच सी एफ का मतलब होता है ऐसी बड़ी से बड़ी संख्या जिस संख्या से इन दोनों में भाग चला जाए। तो एच सी एफ बराबर कितना है? तेरह, और एल सी एम बराबर क्या है? देखो ये दो जोड़े हैं, ये तो ऐसे कैसे आ जाएगा? तेरह। अब बचे कुछ सबको उतार लो, सात गुना में दो, तो ये हो गया तेरह सात इक्यानवे, और इक्यानवे गुना दो करेंगे तो दो और अठारह, इधर लिख देता हूं वन एटी नाइन, ठीक है। दोनों से भाग चला जाएगा, छब्बीस से भी चला जाएगा और इक्यानवे से भी चला जाएगा, ठीक है। देखो छब्बीस से तो जाएगा सात बार और इक्यानवे से जाएगा दो, देखो तेरह सात इक्यानवे, यहां आएगा दो, एक सौ बयासी। देखो तेरह सात इक्यानवे गुना दो करेंगे तो दो एकम दो और नौ दूनी अठारह, एक सौ बयासी आ रहा है। कितना आ रहा है? एक सौ बयासी। अब हमें जांच करनी है, क्या करनी है? जांच करनी है, यानी कि सिद्ध करना है कि ये जो दो हैं संख्या, इन दोनों का गुना इन दोनों संख्याओं के बराबर होता है या नहीं। तो कर लेते हैं। देखो छब्बीस गुना इक्यानवे बराबर होना चाहिए एलसीएम गुना एचसीएफ के, तो इन दोनों का गुना कर लो, दो छः ये हो जाएगा नौ छः चौवन, कहाँ से लगी पाँच, नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह और पाँच तेईस, छः छः तीन दो, ये आ रहा है तेईस सौ छियासठ। कितना आ रहा है? बराबर होना चाहिए किसके, तेरह गुना एक सौ बयासी, तो एक सौ बयासी गुना तेरह कर लो, तेईस सौ छियासठ, ये भी कितना आ रहा है तेईस सौ छियासठ। तो ये अपना हो चुका है व्यक्त। यही उसने कहा था कि एच सी एफ और एल सी एम ज्ञात कीजिए तथा जांच कीजिए दो संख्याओं का गुणनफल एच सी एफ गुना एल सी एम है। तो दो संख्याओं का गुणनफल यानी 26 गुना इक्यानवे भी तेईस सौ छियासठ है और इन दोनों का भी कितना है तेईस सौ छियासठ। तो ये था दूसरे का पहला। दूसरे का दूसरा 510 और भिन्न में कितना है 510 और भिन्न में, तो दोनों उसका क्या याद करेंगे, वही सबसे पहले गुणनखंड करेंगे और फिर इनका एलसीएम और एचसीएफ ज्ञात कर लेंगे। तो कोई कठिन काम नहीं है, जैसा अब तक करते आए हैं वैसा ही करते चलते हैं। <coughs> 510 दो से भाग चला जाएगा, दो दूनी चार, बचेगा एक, पाँच और पाँच। अब इसमें तीन से चला जाएगा क्या, ये जाएगा आठ नौ सोलह, आठ तिया चौबीस, बचेगा एक और ये हो जाएगा पिचासी। अब जाएगा पाँच से, पाँच एक कम पाँच, पाँच सत्ते पैंतीस। अब सत्तावन, सत्तावन में किससे भाग जाएगा, सत्तावन में भाग जाएगा क्या किसी से? थोड़ी देर पहले भी हमने पिचासी को किया था, तो यहाँ जाएगा सात छिंग सात पंच पैंतीस, सात छिंग बयालीस, सात सात उनचास, सात आठ छप्पन, सात से नहीं जा रहा, तो शायद सत्तावन एक कैसी संख्या है, अभाज्य संख्या है। कैसी संख्या है, अभाज्य संख्या है। तो सत्तावन में किसी और से भाग नहीं जाता। एक बार फिर से चेक कर लेते हैं, ठीक है। दो से भाग दिया, ये हो जाएगा दो सौ पचपन, यानी कि ये हो जाएगा पाँच सौ दस, ठीक है। फिर दिया तीन से भाग, तो आठ तिया चौबीस, दो सौ पचपन में भाग दिया तीन से, तो कितनी बार गया? आठ बार। आठ, आठ सौ आठ तीन चौबीस बच्चा एक और पाँच, तो तीन पंजे पंद्रह। पिचासी में भाग देंगे तो यहाँ सत्तावन नहीं आएगा, यहाँ आएगा सत्रह। कितना आएगा? सत्रह। सत्रह पंजे पिचासी। और अब भाग देंगे सत्रह से, तो इसके गुणनखंड हो गए पाँच सौ दस के, दो गुना तीन गुना पाँच गुना सत्रह। ठीक है, भाग अच्छे से देना है, बस भाग देने में ही गलती होगी, कई बार पता नहीं चलता किस संख्या से भाग देना। तो यहाँ तो देखो पीछे दो है तो सीधा सीधा दो से चला जाएगा, चार और छः, ठीक है, फिर दो से चला जाएगा, दो और तीन। तेईस में किससे भाग जाएगा? तेईस में तो तेईस से ही भाग जाएगा। ये हो गया बिन में दो गुना दो गुना में तेईस। तो यहां मैं लाइन खींच देता हूं ताकि ये मिले नहीं। एच सी एफ, तो देखो एक जोड़ा तो बन रहा है दो का, बस एक जोड़ा दो का ही बन रहा है, तो ऐसी एकमात्र संख्या दो है जिससे हम इन दोनों में भाग दे सकते हैं। दो के अलावा कोई भी ऐसी संख्या नहीं है जिसका हम इन दोनों में भाग दे सकते हैं। ठीक है, तो एच सी एफ तो आ गया दो। एल सी एम देखो एक बार दो को तो ऐसे कैसे लिख लो, फिर बचे कुछ सबको लिख लो, गुना दो गुना तीन गुना पाँच गुना सत्रह और गुना में तेईस। तो अब इनका गुना करके देख लो, जैसे ही हम इनका गुना करेंगे ना तो अपने को क्या आ जाएगा, इनका एलसीएम आ जाएगा। तो देखो ये बहुत बड़ी संख्या हो गई गुना करने के लिए, है ना, तो गुना करने में गलती नहीं होनी चाहिए। अगर गुना करने में गलती हो जाएगी तो अपनी गड़बड़ हो सकती है। ठीक है, तो देखो दो दूनी चार, दो दूनी चार, चार तिया बारह और बारह पंजे साठ। ठीक है, यहां तक हो गया। गुना सत्रह गुना में तेईस, तो पहले मैं सत्रह गुना साठ कर लेता हूं। ठीक है, सात छिंग बयालीस का दो का हासिल लगी चार, छः एकम छः और चार दस, और ये आ गई जीरो। कितना आया? एक हजार बीस। अब गुना करते हैं तेईस, जीरो छः जीरो तीन, जीरो चार जीरो दो, जीरो छः चार तीन दो, तेईस चार सौ साठ। कितना आ चुका है? तेईस चार सौ साठ। ठीक है, ये क्या आया है? एलसीएम आया। तो एचसीएफ दो है और एलसीएम दो है। अब इन दोनों संख्याओं का गुना और इन दोनों संख्याओं का गुना करना है और चेक करना है कि वो बराबर आते हैं या नहीं आते। तो संख्याओं का गुणनफल गुना एचसीएफ गुना में एलसीएम, ठीक है। तो ये हो जाएगा 510 गुना में बिन में बराबर ये हो जाएगा तेईस चार सौ साठ गुना में दो। ठीक है, पहले मैं उधर ये आसान सा गुना इसको कर लेते हैं। जीरो छः दूनी बारह का दो का चार दूनी आठ और एक नौ, तीन दूनी छः और दो दूनी चार, तो छियालीस हज़ार नौ सौ बीस आया है। यहाँ भी उतना ही आना चाहिए, करके देख लेते हैं। जीरो दो और दस, जीरो नौ और नौ पंजे पैंतालीस, तो जीरो दो नौ छः चार उतना ही आया। देखो दोनों बराबर आ गए, है ना। छियालीस हज़ार नौ सौ बीस में डायरेक्ट ये मिटा के यहाँ लिख देता हूँ, छियालीस हज़ार नौ सौ बीस बराबर है छियालीस हज़ार नौ सौ बीस के। तो ये क्या हो चुका है? सिद्ध हो चुका है कि दो संख्याओं का गुणनफल उनके एचसीएफ और एलसीएम के गुणनफल के बराबर होता है। ठीक है ना, कोई भी दिक्कत नहीं है, सीधे सीधे इनके गुणनखंड करने हैं, अभाज्य गुणनखंड। फिर जो दोनों में कॉमन है वो तो हो जाता है एलसीएम, और एलसीएम को लिख के और जितने भी बचे हुए हैं उनका गुना कर देते हैं तो अपना आ जाता है एलसीएम। तो इसमें हो गया अपना सवाल दूसरा, दूसरे का पहला हो चुका है और दूसरे का दूसरा भी हो चुका है। अब है दूसरे का तीसरा। ये कह रहा है 336 और चौवन, 336 और चौवन, ठीक है। तो 336 और चौवन के पहले क्या करने हैं हमें? इनके गुणनखंड, अभाज्य गुणनखंड करने हैं। क्या करने हैं? अभाज्य गुणनखंड।
तो 336 के करते हैं पहले, ठीक है। तो देखो पीछे 6 है तो 2 का भाग चला जाएगा, तो एक कम दो, यहाँ हो गया 6 दूनी बारह, बचेगा एक, आठ दूनी सोलह, एक फिर 2 से चला जाएगा 8 और 4, फिर 2 से चला जाएगा 4 और 2, फिर 2 से चला जाएगा 2 और 1, फिर 3 से चला जाएगा 7 और फिर 7 से चला जाएगा एक बार, ठीक है। चौवन, दो से भाग देते हैं, पीछे 4 है ना, चला जाएगा तो 27 दूनी चौवन, यहाँ जाएगा 27, 27 में 2 से तो जाएगा नहीं, 3 से चला जाएगा ना, नौ तिया सत्ताईस, फिर 3 से चला जाएगा 3 बार और फिर 3 से चला जाएगा एक बार। तो ये हो चुके हैं इनके क्या, गुणनखंड, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, एच सी एफ और एल सी एम निकालना है। तो सबसे पहले इनको लिख लेते हैं, एक बार मैं फिर से संख्या चेक कर लेता हूँ, कहीं कोई गड़बड़ तो नहीं है। 336 और 54, ठीक है। तो दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना तीन गुना में सात, दो गुना तीन गुना तीन गुना में तीन। पहले एच सी एफ निकालेंगे, ठीक है, जो दोनों में कॉमन है। तो एक तो दो कॉमन है और एक तीन कॉमन है, और थोड़ी है इसके अलावा। अब यहाँ तीन है तो यहाँ तीन नहीं है, यहाँ दो है तो यहाँ दो नहीं है, यहाँ सात है तो यहाँ पर सात नहीं है। तो क्या करते हैं हम, दो गुना तीन बराबर छः, ये क्या आ चुका है, L C M, sorry H C F। अब निकालेंगे एल सी एम। तो ये दो गुना तीन तो ऐसे कैसे लिख दो, अब बची कुछ ही संख्याओं को सबको लिख दो, ये दो, ये वाला दो, ये वाला दो, ये वाला सात, ये वाला तीन और ये वाला तीन। अब इनका क्या करना है, राम गुना कर देना है। क्या कर देना है, गुना। तो देखो दो, पहले दो दो को कर लेते हैं सबका एक साथ, दो दूनी चार, दूनी आठ, दूनी सोलह, चार है, ठीक है। अब ऐसे ही तीन तिया नौ और नौ तिया सत्ताईस, तो ये हो गया सॉरी, सोलह गुना सत्ताईस गुना में सात, ठीक है। देखो ये छह तो ऐसे कैसे ही है, फिर ये बचे कुछ तीन दो, ठीक है ना, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, ठीक है। इन सब का क्या कर दिया गुना, देखो दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, तीन तिया नौ और नौ तिया सत्ताईस, और यहाँ क्या बचना है सात, तो सोलह गुना सत्ताईस गुना सात। तो किसी का ही पहले इनमें आपस में गुना कर लो, मैं सोलह गुना सात कर लेता हूँ पहले, एक सौ बारह का गुना कर लेते हैं सत्ताईस से, सात दूनी चौदह हासिल लगी एक, चार दो जीरो तीन, कितना आ चुका है तीन हजार चौबीस। एलसीएम और एचसीएफ दोनों निकल चुके हैं। अब क्या करना है, वेरीफाई करेंगे दो संख्याओं का गुणनफल गुना में एचसीएफ। दो संख्याओं का, दोनों संख्याओं का गुणनफल बराबर होता है एलसीएम गुना एचसीएफ। तो दो संख्याएं थी 336 गुना में चौवन और एलसीएम और एचसीएफ अपना आया 3024 गुना में छः। तो करके देखते हैं पहले, छः चौके चौबीस का चार का, छः दूनी बारह और दो चौदह, एक और अठारह, अठारह हजार एक सौ चौवालीस। अब इन दोनों का गुना करके देख लेते हैं, ये हो जाएगा पाँच छः की तीस, जीरो हासिल लगी तीन, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह तीन अट्ठारह हासिल लगी एक, पाँच तिया पंद्रह और एक सोलह, तो चार चार आठ और तीन ग्यारह हासिल लगी एक, आठ और एक, अठारह हजार एक सौ चौवालीस। तो दोनों बराबर आ चुके हैं, अठारह हजार एक सौ चौवालीस बराबर अठारह हजार एक सौ चौवालीस। ये हो चुका है अपने दूसरे का तीसरा, यानी कि अपना दूसरा सवाल भी हो चुका है कंप्लीट, जिसमें हमें क्या करना था, एचसीएफ और एलसीएम निकालने थे, है ना, एचसीएफ और एलसीएम निकालने थे और हमें क्या करना था, वेरीफाई सिद्ध करना था, यानी कि व्यक्त करना था कि इन दोनों संख्याओं का गुणनफल एचसीएफ गुना एलसीएम के बराबर होता है। तो अब आपको अभाज्य गुणनखंड करना आ गया होगा ना, और प्रैक्टिस करना। बस क्या करना है, भाग अच्छे से देना, ये पता चल जाएगा आप किसका भाग देना है किसका भाग देना है, तो ये बिल्कुल आसान हो जाएगा। तो दो सवाल आज अपन ने कंप्लीट कर लिए हैं। अब इसमें टोटल सवाल हैं सात, तो अब ये जो बचे कुचे सवाल हैं, ठीक है, तीसरा चौथा पांचवा छठा सातवां, ये हम नेक्स्ट वीडियो में कराएंगे, क्योंकि आज हम अगर कराएंगे तो ज़्यादा बड़ी वीडियो हो जाएगी। तो अब आपको समझ में आने लग गया होगा, धीरे धीरे और भी क्लियर हो जाएगा। और अगर अभी तक आपने अपनी पिछली जो वीडियो हैं वो नहीं देखना स्टार्ट किया है तो आप वो पिछली वीडियो से ही स्टार्ट करें, फिर यहाँ तक आएँ और जुड़े रहें चैनल से, क्योंकि हम अपना कंप्लीट सिलेबस कराने वाले हैं। और कोई भी दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में या फिर जैसे भी आप चाहो संपर्क करके हमें बता सकते हो। ठीक है, thank you.